बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है ये है केस बी, जो कि मेन टॉपिक हम लोगों ने जो स्टार्ट किया हुआ है वो है कि goodwill exist in books of account, कि goodwill जो है पहले से ही बुक्स ऑफ अकाउंट में एग्जिस्ट करती है। लास्ट video आपने देख ली होगी, उसमें हम लोगों ने केस ए जो है उसको स्टडी किया था और यहाँ से हम केस बी और केस सी जो है वो इस video में कवर अप करेंगे। और नेक्स्ट video जो होगी वो इसकी एग्जांपल्स पर होगी, ताकि आपको ये तीनों सबसे पहले इनके थ्योरेटिकल पोर्शन को कवर कर लें, फिर उसकी आप एग्जांपल देख लीजिए। और अगर आपने ये थ्योरेटिकल पोर्शन और एग्जांपल अच्छी तरीके से देख लिया तो फिर आपके पास आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह नहीं रहेंगी और आप उसको खुद से ही सॉल्व कर पाओगे। तो लो जी, अब इसमें क्या है कि when goodwill appears at less than full value, इसमें जो goodwill अपीयर हो रही है वो फुल वैल्यू से कम है। फुल वैल्यू का मतलब क्या है कि जो at the time of admission calculate होकर आ रही है goodwill वो कितनी है। अगर पहले वाली उससे कम है तो हम कहेंगे कि goodwill appears at less than full value, कि एक्चुअल में जो उसकी फुल वैल्यू बन रही है वो इतनी बन रही है, लेकिन जो एग्जिस्टिंग है वो उससे कम बन रही है। फॉर एग्जाम्पल कि जो पहले वाली है वो है तीस हज़ार और जो at the time of admission goodwill calculate हुई है वो है पचास हज़ार। अब आपने निगाह पहले वाली पे रखनी है, दूसरे वाली कौन सी है जो बाद में कैलकुलेट हुई है, यानी at the time of admission. निगाह किस पे रखनी है, देखना किसको है, पहले वाली को, पहले वाली को देखना है, पहले वाली को देखना है, पहले वाली को देखना है और कंपेयर किसके साथ करना है, दूसरे वाली के साथ। पहले वाली को देखना है यानी जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है, अगर वो उसके इक्वल है दूसरी वाली के तो फुल वैल्यू पे अपीयर हो रही है, और अगर पहले वाली उस कैलकुलेटेड से कम है तो हम कहेंगे less than full value, और अगर पहले वाली उस कैलकुलेटेड से ज़्यादा है तो हम कहेंगे more than full value. बहुत सिंपल है, यानी आपने किस पे फोकस करना है, पहले वाली को, और उसको कंपेयर किसके साथ करना है, दूसरे वाली। अब दूसरे वाली कौन से है, उससे मेरी क्या मुराद है, दूसरे वाली से मुराद है calculated at the time of admission of incoming partner या न्यू पार्टनर। डन। लो जी, बहुत आसान है, इसके अंदर कोई कुछ नहीं है, सिंपल सा ट्रीटमेंट है। आइए इसके पॉइंट्स को देख लेते हैं। बात कर रहे हैं at the time of admission of a partner the value of goodwill is calculated. सबसे पहले तो जब एक नया पार्टनर आएगा तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, उसकी goodwill कैलकुलेट करेंगे। अब goodwill के कैलकुलेशन के मेथड वो और हैं, उसके ट्रीटमेंट के मेथड वो और हैं। अगर आप सीक्वेंस से वीडियोस को देखते आ रहे हैं तो आपको ये दो टॉपिक मैंने शुरू में बार बार कहा है कि कैलकुलेशन ऑफ goodwill और ट्रीटमेंट ऑफ goodwill ये दो अलग टॉपिक हैं और ये कॉम्प्रिहेंसिव टॉपिक है। तो बाज़ दफ़ा ये मिक्स हो जाते हैं तो उसमें प्रॉब्लम होती है। ध्यान से इसको डिफ्रेंशिएट करके रखिएगा कि जो methods of calculation of goodwill हैं वो और हैं और जो मेथड ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ goodwill है वो और है, ठीक है। तो ट्रीटमेंट और है और कैलकुलेशन और है, यानी उसके मेथड्स और है। At the time of the admission of a partner the value of the goodwill is calculated. हम उस मेथड के मुताबिक जौन सा भी मेथड हमें, अ, उसमें से यूज़ करेंगे उसके मुताबिक हम एक goodwill की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। कैलकुलेट कर ली। If the value of goodwill appearing in the books, जो पहले से बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एग्जिस्ट कर रही है, is less than the value of calculated goodwill, कि अगर जो goodwill की वैल्यू पहले से बुक्स ऑफ अकाउंट में है वो कम है उस कैलकुलेटेड goodwill से जो अभी हमने कैलकुलेट की है, तो then we say the goodwill appears at less than full value. जैसे कि अपीयर हो रही है पहले से तीस हज़ार और, अ, अभी जो कैलकुलेट होगा ये वो है पचास हज़ार, तो जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है वो कैलकुलेटेड से कम है, तो यानी फुल वैल्यू से कम है। तो कितनी कम है? बीस हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड कम है। अब इस जो ट्वेंटी थाउजेंड का डिफरेंस है ना, इसे हमें रेज करना है, इसे हमें बढ़ाना है ताकि वो फुल वैल्यू पे अपीयर हो जाए। और फुल वैल्यू कितनी है? फिफ्टी थाउजेंड। तो हमें तीस को पचास पे लेके आने के लिए बीस हज़ार का जो गैप है उसे इंक्रीज करना पड़ेगा। तो goodwill का अकाउंट अब क्या होगा वो आपको एंट्री से ही पता होता है। मतलब कि आपको ये पता है कि जो goodwill है, अ, वो एसेट है और एसेट डेबिट होता है तो उसका मतलब है कि goodwill को जो बढ़ाना है तो मतलब एसेट बढ़ेगा, तो जब एसेट बढ़ता है तो क्या होता है, डेबिट होता है, तो उसका मतलब हम क्या करेंगे, goodwill को डेबिट करेंगे, ठीक है। और क्रेडिट किसको करेंगे, ऑब्वियसली जो पहले वाले ओल्ड पार्टनर है उन्हीं को इसका बेनिफिट जाना चाहिए, तो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के मुताबिक उनके अकाउंट हम क्रेडिट कर देंगे। ये है इसकी ट्रीटमेंट, डन। तो बहुत सिंपल है, यही नीचे पॉइंट इसका जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। अ, लो जी, value of goodwill is raised, इसको हम कहते हैं रिटर्न अप, यानी हम उसको राइट अप करेंगे, उसको रिटर्न अप करेंगे यानी उसको बढ़ाएंगे। Value of existing goodwill is raised, उसको बढ़ाया जाएगा up to the value of calculated goodwill. कहाँ तक बढ़ाएंगे? जहां तक कैलकुलेटेड goodwill है। जैसा कि तीस हज़ार एग्जिस्ट कर रही थी, पचास हज़ार कैलकुलेटेड है, तो हम उसको पचास हज़ार तक बढ़ाएंगे। बढ़ाने के लिए हमें कितना रेज करना पड़ेगा? ट्वेंटी थाउजेंड। अगर पहले से एग्जिस्टिंग जो है फिफ्टी थाउजेंड होती और जो नई कैलकुलेट होकर आई है वो नाइन्टी थाउजेंड है, तो फिफ्टी और नाइन्टी थाउजेंड में फोर्टी थाउजेंड का डिफरेंस होता है। जब चालीस हज़ार से उसको इंक्रीज करते हम क्या करते हैं, चालीस हज़ार से goodwill का अकाउंट करते डेबिट, और जो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है उसके मुताबिक जितने भी पार्टनर एग्जिस्टिंग हैं ओल्ड पार्टनर, उनके दरमियान उनको उस रेशो के मुताबिक क्रेडिट कर दिया जाता। सही, ये है इसकी treatment. Therefore the goodwill account would be debited with raised value, मतलब जितने से उसको रेज करना है वो ट्वेंटी थाउजेंड है, थर्टी थाउजेंड है, फोर्टी थाउजेंड है, and capital account of the old partners would be credited in their old profit sharing ratio. और जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है उनकी जो, अ, अ, है अकाउंट्स, उनको ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के मुताबिक उनको क्रेडिट कर दिया जाएगा। डन। लो जी, ये हो गया यहाँ तक। तो बस इसकी ये तरीकाकार होगा। अब इसमें आपको एक तो ये पता चल गया कि अपीयरिंग इन लेस वैल्यू का मतलब क्या है, मतलब आपने पहले वाली को देखना है दूसरी के साथ कंपेयर करना है। एक पॉइंट ये जहन में रखना है। दूसरा, हम करेंगे क्या, हम बढ़ाएंगे इस केस में। अगर लेस देन फुल वैल्यू है तो हम क्या करेंगे, एग्जिस्टिंग वैल्यू को बढ़ाएंगे। कितना बढ़ाएंगे, जितना उसका गैप आ रहा है, जितना उसका डिफरेंस आ रहा है। तीसरा, उसकी एंट्री क्या होगी, goodwill का अकाउंट डेबिट होगा और कैपिटल का अकाउंट क्रेडिट होंगे, लेकिन किस रेशो के मुताबिक, ओल्ड शेयरिंग रेशो के मुताबिक। तो टॉपिक क्लियर हो गया आपको। अब इसकी एग्जांपल है वो हम नेक्स्ट video में देखेंगे तो आपको ये क्लियर हो जाएगा। तो पॉइंट्स अगर आपको ये समझ लग गए हैं तो आपके लिए आसान रहेगा। लें जी, केस सी है वो इसके ऑपोजिट है, उसमें ज़्यादा है तो उसमें हमें कम करना है। तो जहाँ जो चीज़ डेबिट हो रही थी वो क्रेडिट हो जाएगी, जो क्रेडिट हो रहे हैं वो लो जी। When goodwill appears at more than full value, अगर वो more than full value है, यानी full value से अगर वो ज़्यादा है तो क्या होगा? At the time of admission of a partner the value of goodwill is calculated, यानी एडमिशन ऑफ पार्टनर्स के वक्त उसकी goodwill की जो वैल्यू है कैलकुलेट होगी। If the value of the goodwill appearing in the books is more than the value of the calculated goodwill, then we say goodwill appears at more than full value. समझ लगी होगी कि हमने पहली वाली को देखना है। अब पहले वाली जो है वो ज़्यादा है कैलकुलेटेड से, यानी जो कैलकुलेटेड है वो आ रही है, फॉर एग्जांपल हम कह लेते हैं जी, अ, फिफ्टीन थाउजेंड, और जो पहले से एग्जिस्ट कर रही है वो आ रही है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। सही। तो जो पहले एग्जिस्ट कर रही है वो ज़्यादा है, वो पच्चीस हज़ार है, और जो कैलकुलेशन के वक्त आ रही है वो पंद्रह हज़ार ही है। तो इसका मतलब ये है कि वो एग्जिस्टिंग ज़्यादा है, हालांकि at the time of admission उसकी वैल्यू पंद्रह हज़ार होनी चाहिए थी। तो इसका मतलब आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट में goodwill की वैल्यू ज़्यादा लिखी हुई है, तो उसको हमें क्या करना है, कम करना है। तो कम क्या करेंगे हम, दस हज़ार से twenty five thousand minus fifteen thousand, ten thousand से हम उसको क्या कर देंगे, कम करेंगे। तो goodwill का अकाउंट कम करने के लिए हम उसे क्या कर देंगे, क्रेडिट। और जो कैपिटल अकाउंट होंगे उनके वो क्या हो जाएंगे, ओल्ड पार्टनर्स के ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के मुताबिक वो डेबिट हो जाएंगे। बस खत्म कहानी, यही तो है इसके अंदर। तो लो जी, value of existing goodwill is lowered, जिसको हम कहते हैं रिटर्न ऑफ। पिछले में राइट अप किया था, इसमें रिटर्न ऑफ करेंगे, लोअर्ड की जाएगी up to the value of the calculated goodwill. The value of the existing goodwill is lowered up to the value of the calculated goodwill. उसको हम कम करेंगे जितने, अ, डिफरेंस आ रहा होगा। Therefore the goodwill account would be credited, यहाँ पे goodwill का अकाउंट क्रेडिट होगा विद लोअर्ड वैल्यू, जितने से उसको लोअर करना है। And the capital account of the old partner would be debited in their old profit sharing ratio, और उनको जो, अ, कैपिटल अकाउंट होंगे वो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के मुताबिक डेबिट हो जाएंगे। बस ये इसकी ट्रीटमेंट है। अच्छा, अब यहाँ पे तो एक चीज़ मैं ऐड कर दूं कि ये तीनों मेथड हम लोगों ने पिछली video, ये video में हम लोगों ने वो तो देख लिए, आगे हम, अ, नेक्स्ट video में इसकी एग्जांपल भी देख लेंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो तीनों मेथड्स हैं ना, इनमें यानी full value, less than full value, ये वो, अ, प्रैक्टिकल सिनेरियो में इस तरह होता नहीं है। अ, अगर goodwill पहले से बुक्स ऑफ अकाउंट में एग्जिस्ट कर रही हो और एक नया पार्टनर जो है वो बिजनेस में एडमिट किया जाए, तो उसमें ये नहीं होता कि डिफरेंस कभी भी कोई पार्टनर नहीं लेता कि उसमें वो कंपैरिजन, ये किताबों में ठीक है मतलब इस हद तक है, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकली नहीं होता है। हाँ, मतलब कि जो एग्जिस्टिंग पार्टनर होंगे ना, फॉर एग्जांपल के पहले बुक्स ऑफ अकाउंट में सपोज करें कि वो पच्चीस हज़ार आ रही है और at the time of goodwill उसकी आ रही है वैल्यू पंद्रह हज़ार, तो इसमें क्या होगा, दस हज़ार से उनको कम करना पड़ेगा, goodwill का अकाउंट कम करना पड़ेगा और उनके अपने कैपिटल में से भी बैलेंस कम हो जाएगा, सही। तो क्या ये ओल्ड पार्टनर्स चाहेंगे कि उनके कैपिटल्स कम हो जाएं और जो goodwill अपीयर हो रही थी वो भी उसमें से कम कर दी जाए? मतलब एक तो वो नया पार्टनर एडमिट कर रहे हैं, दूसरा goodwill भी अपनी कम कर रहे हैं, ऐसा ओल्ड पार्टनर कभी भी नहीं चाहेंगे। इवन उसको रेज भी करना हो तो तब भी उनको उसमें इतना फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा होता, क्योंकि हर इंसान अपने आप को देखता है। तो प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है। प्रैक्टिकली ये जो सिनेरियो है ना कि goodwill already existing account, उसको कुछ ट्रीट इस तरीके से किया जाता है कि जो goodwill पहले से बुक्स ऑफ अकाउंट में अपीयर हो रही होती है at the time of the admission of a new partner, उसको वैसे ही राइट ऑफ कर देते हैं कि इसकी जान छुड़ाओ, ताकि जो नया पार्टनर आ रहा है उस वक्त उसकी goodwill की पहले उसको ये नहीं, उसको मतलब ये है कि आ, वो कहेंगे भाई goodwill पहले है ही नहीं, अब आप आ रहे हो, अब है goodwill, लाओ पैसे, ताकि जो नई goodwill आए वो एग्जिस्टिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट हो। तभी तो फायदा है एग्जिस्टिंग वालों को, वरना वो एक नए पार्टनर को क्यों ला रहे हैं। तो वो क्या करेंगे, पहले क्या शो करेंगे कि भाई पहले goodwill की कोई वैल्यू एग्जिस्ट हमारे पास बुक्स ऑफ अकाउंट में एग्जिस्ट करती ही नहीं है। तो इसलिए प्रैक्टिकली यूजुअली यही अप्रोच फॉलो की जाती है कि अगर ऑलरेडी वो बुक्स ऑफ अकाउंट में एग्जिस्ट कर रही हो तो उसको पहले राइट ऑफ कर दिया जाता है, चाहे वो मोर हो लेस हो, at full value, whatsoever the case, write off करके उसको बुक्स ऑफ अकाउंट से वैसे ही सफाया कर दिया जाता है। जब वो ख़त्म हो जाएगी तो अब जब एडमिट किया जाएगा तो उस वक्त एक नई वैल्यू goodwill की कैलकुलेट होती है अपने प्रॉफिट्स के बेस पर, और उसको कहा जाता है कि इतनी वैल्यू बन रही है, इतने आप अपनी इन्वेस्टमेंट लाएं, इतनी goodwill की वैल्यू लाएं, तो आप इन हो जाएं जी। उम्मीद है आपको ये बात समझ लगी होगी, लेकिन ये ज़रा थोड़ा हटके है। बल्कि कुछ बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मैं आपको बताऊं कि जो ख़ासतौर पर सी ए फाउंडेशंस के अंदर यही अप्रोच फॉलो की जाती है जो मैंने ये लास्ट में बताई है। लेकिन हमारी जो ये बुक है जिसको हम फॉलो करेंगे सोहेल अफजल, इसके अंदर इसने इसी अप्रोच को फॉलो किया हुआ है, तो हम इसी को लेके चलेंगे। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक्चुअल में यूँ है और इस तरीके से, ठीक है। तब इसमें बहस नहीं बनती कि अच्छा जो एक्चुअल में यूँ है तो ये क्यों कर रहे हैं। तो दोनों सिनेरियोज हैं, कुछ प्रैक्टिसेस ये हैं, कहीं पे वो प्रैक्टिसेस हैं, तो दोनों अवेलेबल हैं, आपको दोनों को पता होना चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंगली हम इसको देख लेंगे व्हाट्सएवर जो भी बुक के हिसाब से वेरिएशंस कर रही हैं, सही। तो बस ये थी video, उम्मीद है आपको ये समझ लगी होगी। अगर आपको क्वेश्चन है तो आप इसको कमेंट्स में लिखिए, और बाकी नेक्स्ट video इंशाल्लाह ज़रूर देखिएगा, जिसके अंदर हम आपको इसकी तीनों टॉपिक के ऊपर जो एग्जाम्पल है वो हम बताएंगे और इस तरीके से ये टॉपिक ओवरऑल आपको क्लियर हो जाएगा। बस अगर video आपको Multipedia की अच्छी लगी उसको आप लाइक कर लो, शेयर कर लो दूसरों के साथ। अगर आपको अच्छी नहीं लगी उसको आपको तो डिसलाइक, और video देखने का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया।